नमस्ते, मेरा नाम मीखना शुकला है, और मैं इंदॉर्श हर की रहने वाली हूँ, मैं मिलेट्स से कुकिंग करना सिखाती हूँ, मिलेट्स मतलब जो हमारे स्रीधान्य मिलेट्स है, फिर मुझे रियलाइज हुआ कि सिर्फ ये बुलना कि मिलेट्स बहुत अच्छे आप खा बना रहे हैं, और उसे प्रॉपर नहीं बना पाएं, अच्छा टेस्ट डैवलप नहीं कर पाएं, तो फिर बहुत मुश्किल है कि उसे हम लोग अपना पाएंगे अपने डेली लाइफ में, काफी रिसर्च करके और इसकी अलग-लग दिशिस बनानी शुरू की है, तो पहल लेकिन हम नौर्थ इंडियन लोगों को एक ही चीज का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कि हम इसकी रोटी कैसे बनाएं और जो हमारा अनपॉलिष्ट सीरिधान्य मिलेट जो हमें मिलता है उससे फिर मैंने रोटी बनानी की कोशिश की और मैं बताऊं कि बहुत अच् जाता है तो हमें बहुत ज्यादा उसके पीछे महनत और तैयारी लगती है कि पांच पांच आटे हैं हर दो दिन में हम बदले है और उसको आटे की फ्रेशनेस मेंटेन करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है एक तो हमें आटा पिस्वानिकी भी ज़रूरत नी है और दूसरा की फूरा न्यूट्रिशन उसमें इंटेक्ट रहता है है ना तो चलिए आईए हम दिखते है कि कैसे होल ग्रेन आटे से हम रोटी बना सकते हैं ये देखिए इस रोटी को बनाने के लिए हमें सिर्फ ये चार इंग्रेडियंस की जरुरत है ये ब्राउन टॉप मिलिट है ठ ये देखिए ये ब्राउन टॉप मिलिट है आज इसी से हम लोग रोटी बनाएंगे रोटी आप सारे पाचों मिलिट से बना सकते हैं जो भी स्रीधन्य मिलिट से लेकिन आज मैं आपको ब्राउन टॉप मिलिट से रोटी बनाना दिखा रही हूं इसे हम एक बार धोकर और बिल्कुल जितना मिनिमम से मिनिमम पानी है मतलब इसे हम बिगो लेंगे सोब कर लेंगे इस टोन राइंडर में डाल के ये मारा आप मिक्सी में भी इसे पीस सकते हैं ये देखिए मैं इसे इसमें हमें ये ध्यान रखना है कि इसे पीसने में हमें कम से कम पानी का इस्तेमाल करना है पीज के आटा ऐसा हो गया है यह बिलकुल भी पतलान सबники है अपने इस לפ दिखा का गाडा-गाडा हमारा और आप बिल्Quil जितना जादा बारीВотर्चर बारीक से पीषुएगा अपने लिगोत को अपने यह पीं सकते हैं अब इसे हम गैस पर गरम कर लेते हैं इसे हम लोग आप एक बिल्कुल दीमी आचे और एकडम दीमी आच पर आपको यह ध्यान रखना है कि यह जो बरतन भी मैंने लिया है ना यह काफी मोटे तली का है मोटे पेंदे का बरतन है अब इसमें आप इसे बस हिलाते जाहिए में लेकिन आप इसे छोड़ियेगा मत क्योंकि अगर छोड़ दिया ना तो यह पेंदे से लग सकता है और अगर आपने इसे ज़्यादा गीला कर दिया एक तो आपको इसे पकाना भी ज़्यादा पड़ेगा और दूसरा यह भी रहता है कि यह नीचे भी लग सकता है अब इस तरह से आप इसे हिलाते हुए बनाएंगे ना तो यह बिल्कुल अच्छे से निकल जाएगा आपका जैसे सूखना चालू हो गया है यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आप इसे तोड़ते चलें वरना कुछ गुट्धे भी बन सकते हैं यह काफी गाड़ा होना श अब यह काफी गरम है इसको मैं थोड़ी सी देर के लिए छोड़ दूँगी है ना क्योंकि अभी हम इसे लगानी पहेंगे बहुत ज़्यादा गराम है आप चाहें तो अगर आप घी या तेल ना डालना चाहें और पिना घी तेल के भी बना सकते हैं पर मैं पसंद करती हू सॉफ्ट और अच्छी बनेगी थोड़ असा इसे मनना जरूरी है और आपने देखा इसमें मैंने बाइंडिंग के लिए कुछ भी नहीं डाला है कोई भी चीज नहीं डाली है यह प्लें सिंपल मिलेट से ही बनाया हुआ है थोड़ असा सूखा अटा लगा दीजिए तो ब अप्लिकेटिट प्रोसेस है और लेकिन सिर्फ एक हमें थोड़ा सा एक हैबिट डालने की बात होती है आप चाहे ना तो यह आटा लगा के दो दिन के लिए भी लगा के रख सकते जब आप रेफरिजरेटर में रखेंगे तो यह ऐसा ही रहेगा यह मिलेट की रोटी मैंने पहले बार खाईए बहुत ज़्यादा ठीस्टी है ब्राम टाब में लेट की रोटी बहुत अच्छी है वैसे कि मैं हर रोच खाता हूं पर बहुत अच्छी है आप हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूले और साथ में डेल आइकन भी दबाना ना भूले और प्लीज हमारे वीडियो को शेर जरूर करें अपने फ्रेंड के साथ और हमारे हर एक वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन के अं यह जो down arrow है यहाँ पर आपको वीडियो के बारे में बाकी detail उसके साथ share किए बाकी वीडियो के link मिल जाएंगे हमारे telegram channel का link मिल जाएगा और कई बार हम अलगले तरह के products भी दिखाते हैं वीडियो के अंदर या reference देते हैं तो उनके भी आपको links हमारे video के description के अंदर नीचे म सकते हैं इसके साथ ही हमारे और भी जो interesting videos हैं वो आप हमारे channel के नाम पर click करने के बाद आप देख सकते हैं और आप उनको browse कर सकते हैं कर दो सकते हैं